हेलो स्टूडेंट्स, हम कर रहे हैं company law. Company law के आज के लेक्चर के अंदर मैं डायरेक्टर वाले चैप्टर को थोड़ा और आगे बढ़ाऊंगा और आज हम मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन करेंगे, मोस्ट इंपोर्टेंट टॉपिक करेंगे जिसका क्वेश्चन एग्जाम में बहुत आता है, वो है Powers of Director. एक जो डायरेक्टर होता है ना किसी कंपनी का, प्राइवेट पब्लिक कंपनी का, ओपीसी का, उसके पास क्या-क्या पावर्स होती है, क्योंकि वो होता तो एम्प्लॉई है लेकिन उसके पास पावर बहुत ज़्यादा होती है। तो वो कौन-कौन सी पावर्स होती है, किस किस सेक्शंस के अंदर होती है, वो हम डिटेल में समझने वाले हैं। बट उससे पहले company law चल रही है तो company law के लेक्चर नंबर 25 जो मैंने अपलोड किया था उस पर कमेंट आया है, क्यों ना आपको भी पढ़ाया जाए, आ, दीपिका भारद्वाज का। दीपिका बोलती है, सर I am shocked, आप इतनी अच्छी वीडियो बनाते हो, व्यूज़ भी अच्छे आते हैं। थैंक यू दीपिका, अच्छी वीडियो बनाते हैं तो अच्छे व्यूज़ भी आते हैं, अच्छे बच्चे भी आते हैं, ठीक है, बट लाइक नहीं है। ये बहुत गलत बात है। अगर किसी को भी सर वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज लाइक जरूर किया करो। इनका कहने का मतलब है जो कंटेंट है अच्छा, व्यूज भी अच्छे, बट इनको लगता है कि लाइक कम है। तो इनको लगता है, अगर आपको भी लगता है तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें, सपोर्ट करें। आपके लिए इसी तरीके से लेक्चर आते रहेंगे। दीपिका, आपने इतना हमारे बारे में सोचा, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद, थैंक यू। चलिए हम चलते हैं हमारे टॉपिक पर। सो टॉपिक जो है हमारा वो ये रहा, यहां पे निकाल देते हैं अभी, Powers of Director. डायरेक्टर की जो पावर्स है ना, इसको मैंने यहां पर 5 पॉइंट्स के अंदर या फाइव, फाइव सेक्शंस के अंदर कैटेगराइज किया हुआ है। इसमें सबसे पहले आती है सेक्शन नंबर 179, इसमें दे रखी है पावर ऑफ बोर्ड। जो बीओडी होता है ना, Board of Director है ना, जो डायरेक्टर का बोर्ड होता है, उसके अंदर 15 डायरेक्टर मैक्सिमम हो सकते हैं, मैंने शुरू में बताया था, है ना। तो ओपीसी के अंदर मिनिमम एक, प्राइवेट में दो, पब्लिक में मिनिमम 3, डायरेक्टर की नंबर बता रहा हूं, शेयर होल्डर का नहीं, ओके। और ज्यादा से ज्यादा मैक्सिमम 15 डायरेक्टर हो सकते हैं। तो वो बोर्ड बन गया उनका। तो उन बोर्ड के पास में क्या पावर है, उन डायरेक्ट सभी डायरेक्टर्स के पास में क्या पावर है, तो वो सेक्शन नंबर 179 में हम पढ़ेंगे, ठीक है। और जो पावर ऑफ बोर्ड है ना, इसका यूज करने के लिए इस बोर्ड को, इन डायरेक्टर्स को क्या करना पड़ता है, बी आर इन बी एम, यानी कि बोर्ड रेजोल्यूशन इनको पास करना पड़ता है बोर्ड मीटिंग के अंदर। जो बोर्ड मीटिंग होती है ना, उसमें बोर्ड का रेजोल्यूशन पास करके फिर ये उस पावर का यूज कर सकते हैं। लेकिन वो पावर है, लेकिन बी आर बोर्ड रेजोल्यूशन, जैसे ओ आर और एस आर होता है ना, वो ए जी एम में होता है, एनुअल जनरल मीटिंग के अंदर होता है, शेयर होल्डर उसको वोट करते हैं और पास करते हैं। यहां पर बोर्ड मीटिंग के अंदर जो प्रस्ताव, जो रेजोल्यूशन पास होता है उसको बी आर बोलते हैं, बोर्ड रेजोल्यूशन, वो पास करना पड़ेगा, फिर वो उस पावर को यूज कर सकते हो जो सेक्शन नंबर 179 के अंदर दे रखी है। फिर आता है हमारे यहां पर सेक्शन नंबर 180। 180 के अंदर रेस्ट्रिक्शंस दे रखी है पावर्स ऑफ बोर्ड की। जो बोर्ड की पावर है ना, मतलब डायरेक्टर, बोर्ड की पावर मतलब डायरेक्टर्स की पावर, उस पर रेस्ट्रिक्शंस है।
हाँ, अगर आप सेक्शन नंबर 180 के अंदर जो पॉइंट्स दे रखी हैं, जो पावर्स दे रखी है, उसका अगर डायरेक्टर को यूज करना हो तो उसके लिए एसआर पास कराना पड़ेगा in AGM, annual general meeting के अंदर स्पेशल रेजोल्यूशन पास करना पड़ेगा, बीआर से केवल कुछ नहीं होगा। और फिर सेक्शन नंबर आता है 181। 181 के अंदर कंपनी जो है क्या कंट्रीब्यूट करती है, कंपनी दान वगैरह देती है, कंट्रीब्यूट करती है कहां, कोई भी चैरिटेबल, बोनाफाइड चैरिटेबल फंड्स होते हैं ना वहां पर, तो इसके लिए भी बीआर से काम नहीं चलेगा, इसके लिए ओआर पास करना पड़ेगा, ऑर्डिनरी रेजोल्यूशन पास करना पड़ेगा in AGM, annual general meeting के अंदर। ओके, इसके अलावा दो चीजें और है, यहां बीआर से काम चल जाता है, इसको मैं आगे बताऊंगा। तीन पॉइंट आपको समझ में आगे होंगे। 179 के अंदर बीआर से काम चल जाता है बोर्ड रेजोल्यूशन से, 180 के अंदर जो पावर्स दे रखी है उसके लिए एसआर पास कराना पड़ता है एजीएम के अंदर शेयर होल्डर्स की, और 181 के अंदर आ, आपको ओआर पास कराना पड़ता है एजीएम में, फिर वो उस पावर का यूज कर सकते हैं, विदाउट उसके यूज नहीं कर सकते। ओके जी, चलिए हम एक एक करके इसको अच्छे से करते हैं। सबसे फर्स्ट हमारा सेक्शन आता है सेक्शन नंबर 179, पावर ऑफ बोर्ड। क्या करना पड़ेगा इसमें? बीआर पास करना पड़ेगा बोर्ड मीटिंग के अंदर, तो इसलिए बोलते हैं BR in BM, full form board resolution in board meeting. और उसके बाद आप क्या क्या कर सकते हैं directors, make call on share holder, share holder से कॉल मनी मंगा सकते हैं, जो अनपेड कॉल्स है ना वो मंगा सकते हैं। Authorised by buyback of securities, securities का, डिबेंचर्स का बायबैक कर सकते हैं। इशू ऑफ सिक्योरिटीज, शेयर्स को इशू कर सकते हैं केवल बीआर पास करके, बोरो कर सकते हैं पैसों को, इन्वेस्ट कर सकते हैं कंपनी के फंड को, ग्रांट लोन और गिव गारंटी, लोन दे सकते हैं, गारंटी भी दे सकते हैं डायरेक्टर अपनी ओर से। Approve financial statement and the board report, board report और फाइनेंशियल स्टेटमेंट मतलब बैलेंस शीट और स्टेटमेंट ऑफ पीएनएल जो है उसको अप्रूव कर सकते हैं। Diversify the business of the company, business company के बिजनेस को डाइवर्सिफाई कर सकते हैं। डाइवर्सिफाई समझ गए ना, ठीक, okay. Approve amalgamation, merger and reconstruction, अधिकतर डाइवर्सिफाई करने के लिए ये किया जाता है, अमालगमेशन, मर्जर और रिकंस्ट्रक्शन, डी मर्जर ये कर सकते हैं बीआर पास करके। Take over a company on acquire a controlling और substantial stake in another company, किसी दूसरी कंपनी पर स्टेक बढ़ा सकते हैं, उस कंपनी के शेयर्स इन बाय करके जो है उसको कंट्रोल करने की कोशिश कर सकते हैं, उसको ही बोलते हैं सब्सटेंशियल स्टेक, यानी कि 20% से ज्यादा उसके शेयर खरीद सकते हैं। ओके, तो ये सारे काम बीआर पास करके कर सकते हैं, बोर्ड रेजोल्यूशन पास करके कर सकते हैं। ओके, नेक्स्ट आता है जिसमें एसआर की जरूरत पड़ती है, सेक्शन नंबर 180। इसके अंदर स्पेशल रेजोल्यूशन पास करवाना पड़ेगा, यानी कि शेयर होल्डर की परमिशन लेनी पड़ेगी, उसमें भी ओआर से काम नहीं चलेगा, स्पेशल रेजोल्यूशन पास करना पड़ेगा। ऐसा कब करना पड़ता है इनको? जब ये अपनी पावर्स को यूज करते हैं। कौन सी वाली? किसी आ, जो बिजनेस है, किसी अंडरटेकिंग है, उसको सेल करना हो या लीज पे देना हो, सेल और लीज ऑफ सब्सटेंशियल अंडरटेकिंग। कोई दूसरी कंपनी है उसमें 20% या उससे ज्यादा की इन्वेस्टमेंट हमारी कंपनी की है, और अब बोर्ड ऑफ डायरेक्टर चाहता है कि वो अंडरटेकिंग को हम बेच दें, उस इन्वेस्टमेंट को बेच दें, है ना, उस सब्सटेंशियल जो अंडरटेकिंग है उसको या तो लीज पे दे दे या बेच दे, तो आपको एजीएम करवानी पड़ेगी, स्पेशल रेजोल्यूशन पास करवाना पड़ेगा। Okay, next, investment of compensation received from amalgamation. Company का अमालगमेशन किया, उसकी वजह से कई बार कंपनसेशन मिलता है। अगर उस कंपनसेशन को कहीं और इन्वेस्ट करना चाहते हो, जिसको परचेज कंसिडरेशन बोलते हैं, तो इन्वेस्ट करने से पहले आपको स्पेशल रेजोल्यूशन पास कराना होगा। Restriction on borrowing power of director, director कितना पैसा उधार ले सकते हैं कंपनी से, उसके ऊपर रेस्ट्रिक्शन है। एसआर पास कराइए फिर उधार लीजिए। शेयर होल्डर की, यानी कि जो कंपनी के रियल ओनर है उनकी परमिशन के बिना आप नहीं कर सकते ये। Remissions of loan given to director, किसी डायरेक्टर ने लोन ले रखा है कंपनी से, तो अगर जो कंपनी है वो उस लोन को माफ करना चाहती है तो केवल बीआर से काम नहीं चलेगा, डायरेक्टर खुद का ही लोन माफ कर देगा ऐसा नहीं है, एसआर। ओके ठीक, तो ये थी चार आप पॉइंट्स याद रखना। उसके बाद आता है सेक्शन नंबर 181। सेक्शन नंबर 181 किसके बारे में? Company to contribute bona fide and charitable fund. Contribute करना चाहती है अगर चैरिटेबल फंड के अंदर, तो आपको ओआर पास करना पड़ेगा, ऑर्डिनरी रिजोल्यूशन पास करना पड़ेगा एजीएम के अंदर। The board of director of the company may contribute to bona fide and charitable and other funds, अगर इन्वेस्ट करना है वहां पर कंट्रीब्यूट करना है, एक तरीके से दान देना है, लेकिन उसके लिए prior permission of the company general meeting, company की जनरल मीटिंग के अंदर क्या करना होगा, आपको परमिशन लेनी पड़ेगी। Shall be required for such contribution in case of amount the aggregate. लेकिन ये परमिशन कब लेनी है पता है? ये परमिशन तब लेनी है कि उस चैरिटेबल फंड में कंट्रीब्यूट कंपनी करे या नहीं करे, इसकी परमिशन एजीएम के अंदर ओआर पास करा के तब लेनी है जब ये जो कंट्रीब्यूशन है ये 5% से ज्यादा हो। किसका 5%? नेट प्रॉफिट का। कितने साल के नेट प्रॉफिट का? 3 इमीडिएटली प्रीसीडिंग फाइनेंशियल ईयर, पिछले 3 साल का नेट प्रॉफिट ले लो, उसका एवरेज कर लो। ये देखो एवरेज लिखा हुआ है पिछले 3 साल का। मान लेते हैं पिछले 3 साल का नेट प्रॉफिट जो है वो 20,000, फिर आपका मान लेते हैं 30,000, या ऐसे मान लो 30,000, पहले था 10, फिर 20, फिर 30, तो 10 20 30 कितना हो गया टोटल करो इसकी, तो ये हो गया आपका 60। 60 में 3 का डिवाइड कर दो, एवरेज कितना आया 20,000, ऐसे एवरेज निकालना। तो 3 साल का एवरेज निकालना है, फिर उसका 5% करना है। अब 20,000 का 5% कर लो, हो गया 500, सॉरी 1000, 20,000 का 5% कितना हो गया 1000। तो वो 1000 जो है, 1000 होगा ना 20,000 का 5%, वो 1000 जो है वो कंट्रीब्यूट करने से पहले आपको परमिशन लेनी पड़ेगी, ओआर पास करना पड़ेगा जनरल मीटिंग के अंदर। आई होप आपको समझ में आया होगा। ओके, नेक्स्ट, नेक्स्ट आता है हमारा सेक्शन नंबर 182। ये प्रोहिबिशन देता है, मना करता है, रेस्ट्रिक्शंस लगाता है रिगार्डिंग पॉलिटिकल कंट्रीब्यूशन। कोई भी कंपनी की जो बोर्ड है उसका जो डायरेक्टर्स हैं वो कितना कंट्रीब्यूट कर सकते हैं पॉलिटिकल पार्टी में, उसके ऊपर रेस्ट्रिक्शंस लगाना है। इसके लिए स्पेशल रेजोल्यूशन या ओआर पास करने की जरूरत नहीं है, बीआर से काम चल जाएगा। बट कितना कंट्रीब्यूशन कर सकते हैं, किसी पॉलिटिकल पार्टी को कितना डोनेशन दे सकते हो आप, उसकी लिमिट यहां पर दे रखी है। देखो Maximum amount of contribution 7.5% of its average net profit during three immediately preceding financial year. पिछले तीन सालों का वही एवरेज निकालो प्रॉफिट का और उसका कितना, वहां पांच परसेंट था, यहां पर सेवन पॉइंट फाइव परसेंट है, साढ़े सात परसेंट जो है आप कंट्रीब्यूट कर सकते हो, इससे ज्यादा नहीं कर सकते। ओके, और B R in B M pass करना पड़ेगा, डिस्क्लोजर देना पड़ेगा पीएनएल के अंदर, फिर कर सकते हो। कुछ कंपनीज ऐसी है जो बिल्कुल भी कंट्रीब्यूट नहीं कर सकती पॉलिटिकल पार्टी में, किसी राजनीतिक पार्टी को दान नहीं दे सकती। कौन सी कंपनी? गवर्नमेंट कंपनी जो है वो कभी भी कंट्रीब्यूट नहीं करेगी। इसके अलावा company law मना कर रहा है, कंपनी ऐसी जिसको स्टार्ट हुआ अभी तीन साल पूरे नहीं हुए हैं वो भी पॉलिटिकल पार्टी को दान नहीं दे सकती। तो गवर्नमेंट कंपनी दान नहीं दे सकती पॉलिटिकल पार्टी को, और ऐसी कंपनी जिसको स्टार्ट हुए तीन साल नहीं हुए वो दान नहीं दे सकती, डोनेशन नहीं दे सकती। और इसके अलावा आ, अगर जो बोर्ड है उसको अगर कंट्रीब्यूट करवाना भी है तो साढ़े सात परसेंट पिछले तीन साल के एवरेज प्रॉफिट से ज़्यादा नहीं कर सकती, B R in B M pass करना पड़ेगा और डिस्क्लोजर देना पड़ेगा पीएनएल के अंदर। हो गया। Last and final section 183, power of board and other persons to make contribution to the national defence fund. National defence fund securities है ना, डिपार्टमेंट जो है हमारा गवर्नमेंट का जो डिफेंस फंड है, डिफेंस डिपार्टमेंट है, वहां पर क्या कंट्रीब्यूट कर सकती है कोई कंपनी, इसके लिए डायरेक्टर को क्या करना होगा? तो इसके लिए कोई मैक्सिमम लिमिट नहीं है, B R in B M pass करके कोई मैक्सिमम लिमिट नहीं है, कितना भी आप डिफेंस के अंदर जो है कंट्रीब्यूट कर सकते हो और इसका आपको डिस्क्लोजर देना होगा पीएनएल में, तो इसका कोई मैक्सिमम लिमिट नहीं है, लेकिन B R in B M pass करना पड़ेगा। ओके, ठीक है, तो आई होप आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा powers of director. Next lectures के अंदर हम करेंगे ड्यूटीज ऑफ अ डायरेक्टर और उसके बाद हम रिमूवल ऑफ डायरेक्टर करेंगे और फिर हमारा धीरे धीरे डायरेक्टर चैप्टर कंप्लीट हो जाएगा। ये जो कॉन्सेप्ट मैंने आज आपको बताया है ये आपके एग्जाम में आता है, उस पर्पज से इंपॉर्टेंट है, तो इसको अच्छे से नोट कीजिए। और अगर ये नोट्स चाहिए तो हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लीजिए। टेलीग्राम चैनल की जो आईडी है हमारी वो है CWG for BCom, ये हमारे टेलीग्राम चैनल की आईडी है। दस हज़ार के करीब जो है सब वहाँ पर लोगों ने सब्सक्राइब कर रखा है टेलीग्राम को। वहाँ पर आपको company law का ये जो मैंने पढ़ा है ये फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाएगा। ओके, सो जल्दी से कर लीजिए, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। Good bye, thank you.